नेल पॉलिश सिर्फ नाखोनम के लिए है है ना फिर आइडिया करना हम आपको इसके पुराने जुतों को नए बनाने के लिए एक कैंडी कटोरा सजाने के लिए और एक प्यारी मचली बनाने के उपयोग दिखाएंगे हमारे नए वीडियो में नेल पॉलिश क्राफ अस नेल पॉलिश की पुरानी बोतले है जो धूल खाती है मेरे पास आइडिया है महीन तार का टुकडा ले अंत में छोटा सा लूप बनाए दूसरी तरफ दो छोटे चोरों को बनाए और बीच में से तार को लपेटे ये चोटी मचली की तरह दिखना चाहिए पेपर प्ल और तार के किनारे लपेटे हो गया आप मचली का उप्योग घर सजावट के रूप में कर सकते है या वे आपके शेल्फ पर रह सकती है इसके अलावा वे नोट्स या फोटो के लिए फ्रेम भी हो सकती है ये ग्लास फुल दन उबाव लगता है है ना पैलेट, क्यू टिप्स की जोडी और नेल पॉलिश के कुछ रंगले हर एक का थोड़ा रंगले पॉलिश में क्यू टिप डुबोए और फुलदान के नीचे साइट्स पर डॉट्स लगाए डॉट्स रैंडमली लगा दे जैसे आप चाहते हैं छोटे मोटे सबसे पहले ल ये तो सुन्दर कैंडी कटो रहा है ये शेल्ट पर सम्मान की जगह पा सकता है इन जूतों की एडी मरम्मत से परे लगती है लेकिन क्या इसे वास्तों में गुडबाई कहेंगे नहीं नेल पॉलिश इसे पचाएगा एडी पर उपर तक पट्टी खीचे अन्या रंगों को बाहर निकाले और उन पर भी लागू करे रंगों को मिलाए बिना समान और सावधानी से स्ट्रिप्स को लागू करने का प्रयास करे वोईला नए जूते तयार है आप इस डिजाइन पर फिर से पेंट कर सकते है अगले क्राफ्ट के लिए स्टेम और पूरी मातरा में नेल पॉलिश ड्रिप करे पॉलिश खूब सूरती से फैल जाएगी अलग रंग की एक बून जोड़े किनारे को पॉलिश से फैलना चारी रखे परिडाम एक सुन्दर पैटन है जब सब सूख जाए तो सफेद पेंट ले और धब्बे के किनारे पर लगा अब आपको साधे पुराने फोम केस और रंगिन पॉलिश की कई बोतलों की ज़रूरत है कागश के टुकड़े पर केस रखे और पतली पंक्तियों में पॉलिश डाले अन्य रंग जोड़ दे इसे सूखने दे बस हो गया आपका नया और अनोखा केस बन गया अब आपको खाली प्लास्टिक बोतल की ज़रूरत है उस पर एक टिटली की रूप रेखा तयार करे इसे काट दे कुछ नीली नेल पॉलिश ले और टिटली के बेस को पेंट करे पंक्खों के किनारे को गहरे नीले रंग में पेंट करे दूसरी तरफ लकीर खिंचने के लिए मारकर का उप्योग करे कुछ चम के लिए हरे स्ट्रोक्स लगाए आधार के लिए छोटे गोल चुमबक को गोंद करे हो गया आप इस दिटली को एक बोर्ड या रेफ्रिजरेटर पर लटका सकते है बहुत ही प्रिटी है यह पेंसिल मेरे जैसे ब्राइट व्यक्ति के लिए बहुत ही साधी है एक कागज ले ले बीच में नेल पॉलिश की पंक्तिया पेंट करे और कई रंग जोडे आप जो रंग चाहे उप्योग कर सकते है किनारों से पेंसिल को पकड़े और स्ट्रोक्स पर रोल करे चबकदार बहु रंग की स्ट्रिप्स पेंसिल तैयार हो गई है ये तो कमाल है मुझे इस तरह का ओफिस सप्लाइब बहुत ही पसंद है ये समुद्र सीपी मुझे गर्म दिनों की याद दिलाती है उनमें से एक ले और इसे ग्रे निल पॉलिश के साथ कवर करे सफेद बूंदे जोडे दूसरे शेल गुलाबी रंग और इसे सफेद धारियों के साथ सजाए बैंगनी पॉलिश के साथ एक को पेंट करे और सफेद पैटन जोडे और इसे शेड में पेंट करे ट्रे पर सीपी फैलाए ये बहुत ही ब्राइट और अद्वितिया है गर्मियों के लिए इंतजार नहीं कर सकती अगले नेल पॉलिश क्राफ्ट के लिए आपको पत्थर और कुछ समुद्री नमक की आवश्शकता होगी पत्थर का एक हिस्सा हॉट ग्लू के साथ कवर करे और इसे नमक में टूबो दे नमक को नेल पॉलिश से पेंट करे टॉप पर चमक छिड़के थोड़ा अलग रंग जोड़े और कुछ चमक भी पत्थर को सभी और से चमकीले रंगों में पेंट करे ये तो असमान्य रत्न निकला जैसे किसी परी कथा से देखो कितनी खूप सुरती से अंधरे में चमकता है साधी सफेद प्लेट दिलचस्त नहीं है लेकिन हमारे पास इसके लिए बड़ी योजनाएं है कुछ नेल पॉलिश ले और बीच से शुरू करते हुए एक हिस्से को गुलाबी रंग दे लाइटर शेड जोड़े ये सुनिश्चित करनी के लिए कि रंग एक दूसरे में न मिले मास्किंग टेप का उप्योग करे एक दूसरे से मेल खाने वाले रंगों से पेंट करना चारी रखे कलर ब्लॉक शैली में असामान ने डेकोरेटिव प्लेक तैयार है इसका उप्योग आप अपने गहने स्टोर करने के लिए कर सकते है सुन्दर और प्रैक्टिकल काले हैर क्लिप उबाउ है चलो इसके बारे में कुछ करते है कुछ चमकी लिद नेल पॉलिश ले हैर क्लिप को इसके साथ पेंट करे कुछ सफेद डॉट्स पेंट करे दूसरी पीन को सफेद रंग से रंगे पॉलिश के साथ एक और को कवर करे और टॉप पर कुछ चमक छिड़के आपको bright और sparkly hair clip का पूरा set मिल गया है अब आपके बाल अधिक दिल्चस्प लगेंगे और ये आपको खुश कर देता है ओ, ये समान कुंजिया हमें ब्रहमित करती है हमें थोड़ा उन्हें अस्तित्व देने की जरूरत है पारदर्शी प्लास्टिक का टुकडा ले कई आकार में काटे चक्र, वर्ग या फिर खुद का चैन कर सकते है सफेद नेल पॉलिश के साथ सरकल को कवर करे इस पर डालमेशियन के काले धब्बे पेंट करे वर्ग बैंगनी होगा इस पर सफेद पंक खीचे एक छेद बनाओ चाबी के छले को चाबी पर रखे अलग-अलग दिखने का ये आसान तरीका है हम जानते है कि हर कुणजी कहां जाती है पुरानी गॉगल से उप गए है तो उन्हें अपडेट करते है भूरे और सफेद रंकी तेजी से सुखने वाली मिट्टी ले भूरे रंकी मिट्टी को रोल करे और इसे लेंज की चारो और रिम पर पिछाए इसे थोड़ा चप्टा करे टॉप पर सफेद बिछाए दूसरा लेंज भी सजाए और नेल पॉलिश ले पतले ब्रश पर थोड़ी पॉलिश लगाए और मिट्टी के उपर से स्ट्रोक खीचे अलग रंग में पेंट स्ट्रोक आपने पहले ही अनुमान लगाया क्या? कि ये किस तरह लगते है? सुन्दर चमकता हुआ डोनेट्स बाकी फ्रेम को गुलावी रंग दे इसे सूखने दे आप इस पर कोशिश कर सकते हैं मैं कैसे दिखती हूँ? लगता है कि ये वही निकला जो आपको चाहिए इस क्राफ के लिए छेत का चीनी सिक्का ले और जैसा कि आपने अनुमान लगाया होगा नेल पॉलिश सिक्के को पॉलिश की परत के साथ कवर करे टॉप पर मोटी चमक छिड़के रिवर्स सैट पर भी चमकदार परत जोड़े आपको शानदार दो तरफा लटकन मिलती है इतना चमकदार मैं अपनी आखे बंद नहीं कर सकती अब आपको छोटे फूलदान और लाल रंग की नेल पॉलिश की अवजश चकता है बरतन के उपर पॉलिश की एक समान परत दे पीले रंग की पॉलिश ले और पतले ब्रश के साथ छोटी बून के आकार के बीज बनाए काले मरकर के साथ हुने रेखांकित करे कुछ गूगली आँखे सलग न करे अंदर एक छोटा सकुलन्ट रखे बरतन सुंदर स्ट्रॉबिरी में बदल गया है कितना प्यारा है आप इसे एक दोस्त को दे सकते है इस क्रिस्मस बल्प को इग्नोर नहीं कर सकते सफे नेल पॉलिश ले और उस पर सरपील पैटन लागू करे इसके चारों और पंखुडियों को पेंट करे उनके बीच डॉट्स की पंग्तिया जोडे अन्य बल्पों को समान पैटन से सजाए यह बहुत ही सुंदर है विश्वास नहीं कर सकते कि सब नेल पॉलिश से बनाया है सुंदर हाथ से चितरित यह क्राफ्ट अब हम सभी को क्रिस्मस का इंतजार करना होगा क्या आपको हमारे नेल पॉलिश क्राफ्ट और हैक्स पसंद आए हमें टिपणियों में बताए कि आपने कौन से बनाये इस वीडियो को लाइक करना ना भूले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करे और बेल आइकॉन पर क्लिक करे ताकि आप ट्रूम ट्रूम पर लेटेस्ट वीडियो देख सके